हेलो दोस्तों, मैं sanju gupta, इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, ये MULTIMETER अभी ऑफ है, तो देख लीजिए यहाँ पर ये ऑफ पर है अभी। तो इसे मैं बढ़ाता हूँ। देखिए बढ़ाने के बाद क्या होता है, यहाँ पर देखिए जीरो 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 लिखा हुआ आ रहा है। अब मैं इसे और बढ़ाता हूँ तो देखिए क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर भी जीरो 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 आ रहा है। और बढ़ाता हूँ, इसमें भी देखिए वही लिखा हुआ आ रहा है। और बढ़ाता हूँ, इसमें भी देखिए वही लिखा हुआ आ रहा है। और बढ़ाता हूँ, देखिए इसमें भी वही लिखा हुआ आ रहा है। और बढ़ाता हूँ, इसमें भी देखिए वही लिखा हुआ आ रहा है। और बढ़ाता हूँ, इसमें भी देखिए वही लिखा हुआ आ रहा है। और बढ़ाता हूँ, इसमें देखिए एक लिखा हुआ आ रहा है। देखिए यहाँ पर एक लिखा हुआ आ रहा है। अब इसे कंटिन्यूटी के रेंज में सेट करते हैं। देखिए यहाँ पर कंटिन्यूटी का रेंज है, यहाँ पर भी एक ही बता रहा है। लेकिन क्या होता है, इस जगह पर जो एक तो दिख रहा है, लेकिन कभी-कभी यहाँ से ये DISPLAY पर एक भी गायब हो जाता है। देखिए ये गायब हो गया। तो इस तरह का PROBLEM है। तो इसमें क्या होता है कि कोई भी कंपोनेंट चेक करते हैं तो DISPLAY पर वन तो लिखा हुआ आता है, लेकिन फिर जब उसे चेक करते हैं तो गायब हो जाता है। जैसे इसे मैं टच करूंगा तो यहाँ पर बीप का आवाज़ सुनाई देना चाहिए था, तो इसमें बीप का आवाज़ भी सुनाई नहीं देता है। और देखिए कुछ नहीं होता है, एक जो आता है वो गायब भी हो जाता है जब इसमें टच करते हैं तो। इस तरह का समस्या इसमें है, यानी कि DISPLAY काम नहीं कर रहा है इसमें, ठीक है। तो इसमें PROBLEM क्या है वो मैं बताऊंगा। देखिए जैसे ये Diode है, इसे अगर मैं चेक करता हूं तो क्या होता है, यहाँ पर कुछ शो नहीं करेगा, ठीक है। इसे मैं पलट देता हूँ तो पर भी इसमें देखिए कुछ शो नहीं करता। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या होगा कि वन भी अगर लिखा हुआ रहेगा और कोई कंपोनेंट चेक करते हैं, जैसे ये, ये सब कंपोनेंट चेक करेंगे तो क्या होगा कि DISPLAY पर जो वन भी लिखा हुआ रहता है वो गायब हो जाता है जब इसे चेक करते हैं तो। इसे अगर देखिए कंटिन्यूटी का रेंज में जो ये सेट है और इसमें से इस तरह से अगर टच करेंगे तो यहाँ पर बीप का आवाज़ सुनाई देना चाहिए था, ठीक है, और कुछ DISPLAY पर लिखा हुआ आना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है, DISPLAY पर कुछ लिखा हुआ नहीं आता है। अब देखिए यहाँ पर कोशिश भी करता हूँ इसके नॉब को हिलाने का, तो यहाँ पर कुछ नहीं होता है। देखिए अब मैं इसे बढ़ा दिया तो यहाँ पर भी देखिए कुछ नहीं आ रहा है, यहाँ पर भी देखिए कुछ नहीं आ रहा है DISPLAY पर। अब मैं बढ़ाता हूँ, देखिए यहाँ पर कुछ शो कर रहा है, देख लीजिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ रीडिंग आ रहा है, यहाँ पर भी कुछ लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ भी कुछ लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर भी कुछ लिखा हुआ आ रहा है। यानी कि DISPLAY पर देखिए इन सभी जगह में कुछ ना कुछ लिखा हुआ आ रहा है, देख लीजिए यहाँ पर भी कुछ लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर भी। लेकिन जब मैं इसे कंटिन्यूटी के रेंज में सेट कर देता हूँ तो क्या होता है, यहाँ पर DISPLAY में कुछ नहीं दिखता, वन भी नहीं दिखता है, कुछ नहीं दिखता है। तो जब ये DISPLAY पूरा प्लेन हो जाता है तो ये बिल्कुल ही MULTIMETER समझिए काम नहीं करता है। तो जैसे ये कंपोनेंट है, ठीक है, इनमें से कोई भी कंपोनेंट मैं अगर चेक करना चाहूँगा तो ये चेक नहीं हो पाता है। देखिए यहाँ पर कभी-कभी वन तो दिखाई देता है, लेकिन अगर कंपोनेंट को चेक करने भी जाते हैं तो वो वहाँ पर जो वन दिखता है वो भी इस तरह से गायब हो जाता है जब चेक करते हैं, तो ये DISPLAY पूरा प्लेन हो जाता है। तो इसका PROBLEM क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही आसान PROBLEM है, कोई ख़ास PROBLEM तो है नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पर दो स्क्रू लगा हुआ है, देखिए यहाँ और यहाँ, इन दोनों स्क्रू को पहले आपको खोलना होगा। तो मैं इन दोनों स्क्रू को खोलकर आपको दिखाता हूँ। देखिए ये दोनों स्क्रू खुल गया है। अब इसे इस तरह से धीरे से इसके बैक कवर को खोल लेते हैं। अब इसमें PROBLEM क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें PROBLEM ये है कि ये जो Battery आप देख रहे हैं ना, ये Battery बिल्कुल ही वीक हो गया, यानी कि बिल्कुल ही ये Battery कमज़ोर हो गया, जिसके कारण क्या होता है कि ये किसी भी कंपोनेंट को चेक नहीं कर पा रहा है, यानी कि कोई रीडिंग नहीं दे पा रहा है। जब इस कंटिन्यूटी के रेंज में सेट रहता है ये वाला, तो इस DISPLAY पर कुछ शो नहीं करता है। अगर इस पर वन भी शो करता है और वन शो करने के बाद अगर किसी भी कंपोनेंट को, जैसे ये कंपोनेंट है, इसमें से कोई भी एक कंपोनेंट को चेक करेंगे तो जो DISPLAY पर वन भी लिखा रहता है तो वो वन गायब हो जाएगा और DISPLAY पूरी तरह से प्लेन हो जाता है। तो इस Battery के जगह पर आपको नया Battery लगाना पड़ेगा, इस Battery को तो आपको बदलना ही पड़ेगा। तो इस Battery को बदलने के लिए आपको कुछ बातों को ध्यान देना होगा। देखिए इसमें 9 वोल्ट का Battery लगा हुआ है, तो मेरे पास देखिए ये भी 9 वोल्ट का Battery है, देख लीजिए यहाँ पर 9 वोल्ट लिखा हुआ है। तो यहाँ पर 9 वोल्ट का ही Battery लगाना है, दूसरा Battery नहीं लगाना है, ठीक है। तो इस Battery को मैं निकाल देता हूँ। इसे निकालने के बाद क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये Battery है, इसमें देखिए यहाँ प्लास्टिक लगा हुआ है, तो इसे काट लेना होगा प्लास्टिक को। तो इस प्लास्टिक को काटने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इस Battery का जो ऊपर वाला प्लास्टिक था इसे काट लिए हैं और अब ध्यान दीजिएगा इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव होता है। देखिए इसमें इस तरफ जो ये छोटा वाला भाग दिख रहा है ना, इधर देखिए प्लस लिखा हुआ है, तो ये छोटा वाला भाग जो है पॉजिटिव कहलाता है, और इधर देखिए ये बड़ा वाला भाग जो अब दिख रहा है ये देखिए नेगेटिव कहलाता है। तो ये बड़ा वाला भाग नेगेटिव है, तो आपको नेगेटिव पॉजिटिव देखकर ही लगाना है। तो इसे किस तरह से लगाना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए इसे इस तरह से लगाना है। देखिए इधर पॉजिटिव है तो इसके नीचे वाला तरफ पॉजिटिव है, तो इसे इसी तरफ लगाना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसमें लगा देना है, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो Battery है ये उल्टा नहीं लगना चाहिए, ठीक है, ये हमेशा सीधा ही लगना चाहिए। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरफ वन लिखा हुआ अब आ रहा है। देखिए कंटिन्यूटी के रेंज में ही ये अभी सेट है। तो मैं इसे चेक कर लेता हूँ कि इसमें बीप का आवाज़ सुनाई देता है या नहीं। तो देखिए मैं इन दोनों प्रोब को आपस में टच करूँगा तो बीप का आवाज़ सुनाई देना चाहिए, तो समझ में आएगा। और ये नंबर गायब नहीं होना चाहिए जो वन लिखा हुआ। तो मैं इन दोनों को टच करता हूँ तो देखिए क्या होता है, समझ में आएगा। अब देखिए इसमें बीप का आवाज़ सुनाई देने लगा है।
आवाज़ सुनाई दे रहा है।
तो अब मैं इसके बैक कवर को अच्छी तरह से फिट करता हूं। तो इसे किस तरह से फिट करना है बैक कवर को, उसे भी आपको ध्यान देना है। तो मैं आपको दिखाता हूं इसे किस तरह से फिट करना है। तो इसे फिट करने के लिए देखिए यहाँ पर ये जो देखिए यहाँ और यहाँ इसे ध्यान से देखिए, इसी के अंदर में जो है देखिए यहाँ पर जो ये निकला हुआ है प्लास्टिक वाला, ये उभरा हुआ है, इसी में इसे पहले लगाना है। इस तरह से ऊपर के तरफ पहले लगाना है, नीचे की तरफ पहले नहीं लगाना है। इस तरह से लगा देने के बाद देखिए इसे मैं हटा देता हूँ। इसे इस तरह से लगाना है, ठीक है। और इसके स्क्रू को, दोनों स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर देना है। इसे अच्छी तरह से टाइट करना है। देखिए मैंने दोनों स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर दिए हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये सही तरीके से काम करता है या नहीं। देखिए यहाँ पर DISPLAY पर वन लिखा हुआ आ ही रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये सही काम कर रहे हैं। देखिए जब मैं इन दोनों प्रोब को इस तरह से टच करता हूं तो क्या बीप का आवाज़ सुनाई देता है, देख लीजिए। देखिए बीप का आवाज़ सुनाई दे रहा है और रीडिंग भी देखिए चेंज हो गया, जीरो जीरो वन आ रहा है। इसका मतलब है कि ये MULTIMETER बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब इसमें किसी प्रकार का PROBLEM नहीं है। तो देखिए इस Diode को मैं चेक करके आपको दिखाता हूँ कि इसमें कुछ रीडिंग शो करता है या नहीं। तो देखिए इस तरफ तो कोई रीडिंग शो नहीं कर रहा है, इसे मैं पलट देता हूँ और देखता हूँ। देखिए इसमें रीडिंग शो कर रहा है, यानी कि DISPLAY बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब इस MULTIMETER के DISPLAY में कोई PROBLEM नहीं है। देखिए मैं इसे भी चेक करता हूँ तो पता चलेगा कि DISPLAY काम करता है या नहीं। तो देखिए इसमें भी कुछ ना कुछ रीडिंग मिल रहा है DISPLAY पर, यानी कि DISPLAY देखिए काम कर रहा है, DISPLAY पर रीडिंग आ रहा है। ठीक है, अब मैं इसे चेक करता हूँ, देखता हूँ। देखिए ये एलईडी जल रहा है, देख लीजिए, यानी कि ये MULTIMETER बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसे भी चेक कर देता हूँ। तो देखिए इसमें भी रीडिंग मिल रहा है, यानी DISPLAY पर रीडिंग दिखने लगा है, यानी कि ये बिल्कुल सही हो गया है। तो ये Battery ही ख़राब था जिसके कारण इस तरह का PROBLEM आ रहा था। अगर DISPLAY का PROBLEM आपके भी MULTIMETER में इस तरह का आ जाए तो आप इस तरह से अपने MULTIMETER को बना सकते हैं। ठीक है।